हालो एवरीबन सोय तोड़े वी आ टोकिंग अबाओ दे एडमिशन ओप दे आइसर 2024 कापी सालों के बार वीडियो आइसर के उपर हम बना रहे हैं कि आपकी जानकरी के लिए बतातें कि पिछले 5 साल का एक्सप्रियेंस हैं को आइसर एडमिशन प्रोसेस के अंदर वीडियो जब आइसर को कोई जाना ही नहीं करता था एंड आइसर के पहली बार हमने कंटेंट डालना शुरू किया और लोगों को पता चलने लगा बौट हैं के बारी जाने के बाद में कि बहुत साघू paar इप बच्छो में पिछले कमरी साय वीडियो स्विट्यशं पिछले साल की वीडियोлов 2020-29K हम का इंडमिशन होगा ने होगा क्या करें क्या सट आप रोसेश है टने सीधल जो यण यडिन करते हैं उसके ठेकत पहले तह सफें की वीपी वाई टेस्ट ठीक है पहले वह करता था अलांकि उसको बंद कर दिया गया आप के वीपी नाम का कोई चीज नहीं होता सेकिंड होता था जैए एडवांस आपके एडवांस में अभी अच्छी रहें का यह दिया उस चैनल के तुरूप भी आप ले सकते हैं थैट हु कि एडवांस को भी लोगे न अठा दिया वोले हम सिर्फ एक ही टेस्ट लेंगे आई एक टेस्ट सो आप लोगो ने फाइनली आई एक टेस्ट में इन्रोल किया अलांकि एकर बात करें तो इस बात टोटल कंडिडेट कितने इंड्रोल हुए है आप आपने बहुत सारी याज़ास कंडिडेट सार अपलाई फोड़ा आई एक टी तीस हलांकि पिजले साल 2023 के अंदर अप्लोग थर्टी फोर थाउजट बच्चों ने अप्लाई किया था यह ता यार कुछ अब कुछ बच्चों का यह सवाल है क्या क्या कटोब जा सकता है क्या सरा प्रोसेस है अलागी पहले कुछ आलों में जो एडविशन हुआ करता था उसमें कुछ कुछ बटे वे थे रिगार्डिंग देडविशन प्रोसेस जो सीटें थी वह अलगी सारी सीटें जो है एक स्टेक में आ गई है अब कुछ भी डिफरेंस नहीं रहा थेकर जो भी बच्चे है वह आई एटी दिया है रेंक भी है और माक्स भी वह है ठीक है पिछले साल ते कप्रोक्स है वाना जाता था कि अगर आपके आपको कोई ना कोई आइससर लोट हो जाएगा लेकिन हैं माक्स से फ्रक नहीं पड़ता थीकि आपका जो रेंक बैसिस उसके वैसिस पर आपको मैं थ तो एंदर है या फिर फाईव थाउजन के आसपास आपका चलेगा अगर थाउजन के आसपास देन यूज़न लोट गुड चांसे तो गेट अलोटमेंट इन इसके बाद में आता है हमारा ओभी सी केटेग्री अप्रोक्सप्रोक्स तू थाउजन रेंक के आसपास जो है आई इसमें जो ज्यादा कंडिडेट अप्लाई नहीं करते हैं जो रहता है वह जन्रली मेजुरेटी रजिस्टेशन जन्रल वाले बच्चों का रहता है उसके बाद मुझे वाले बच्चे होते हैं आपको अप्रोक्स तक लोट में आ सकता है एस्टी के टेगरी में वही चार सो रही नो सो से लेकि एक जार रही है यह गूड चांसे तो गेट अलोटमेंट इन आईशर इस्पेसली नंबर वाइज अगर बात कर लें आपको जो नंबर शोर हो रहा होगा आपने जो टेस्ट द यह हैं आपके जो माक्स आएं उसके बेशिस पे अगर बात करें तो यार जो स्टी वाले बच्चें हैं उनकी अगर आपने अगर स्कोर कर लिया हैं कोई फाड नहीं तोड़ा है बिल्कुल बहुत जादा माक्स नी है तीस नंबर आप अगर लिए आ रहे है देन यह इसके प्रोप्स एसे वाले बच्चे वही पैंताली से लेके पचास नंबर के अच्पास अगर आपके हैं तो इसमें भी आपके पूरे पूरे चांसरे इड़ इडबली अस वाले जो बच्चें अगर आपके 75 से लेके 80 marks तक आ रहें then you have the good chances and general वाले बच्चे 95 to 100 अगर आपके marks है then you will get the allotment in the ICER application form admission process हालां कि इस बार जो है ICER को जो ICER BOPAL है वो इसके admission process को conduct कर रहा है then अगर आपको कुछ भी क्वारी है regarding the ICER admission process तो आप ICER BOPAL को email कर सकते हो and ICER BOPAL will help you to get the best resolution process हालां कि एक मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट भी थी बहुत सारे जो आजके स्कूल वाले बच्चे I mean जो कोलेजों में पढ़ाई कर रहे हैं जो first year में second year में हैं बहुत सारे स्टूडेंट है जो कि आपको बोलते हैं आप 200 रुपए दे तो को 300 रुपए दे दो मैं आपको यह सीट बना के दे दूंगा वह बना के दे दूंगा दिट्स वेरी नाइस अच्छी बात है ठीक है उनकी 400 रुपए की सर्विस ले लो फिर आपको लोग को सपोर्ट प्रोवाइड करेंगे आपका स्कॉलर्शिप का डाउट सोल करेंगे तो यू नेट टू डिसाइड यूर्सेल्प कि यार मेरे को आइसर मिलेगा की नहीं मिलेगा अगर नहीं मिलेगा तो मेरे पास second option क्या या पर आइसर के alternative option क्या आपको रिसार्च में जाना देन बेस्ट इंस्टिटूट कौन सा है या पर अधर जो इंस्टिटूट है अधर ट्रिपल आईटी जैसे सेंट्रेल उन्वासिटी जैस्टेट गवर्मेंट को लिजज़ है वह प्रवाइड डिगरी आप्रोक्स एज नियर बिट्वीन दे बीएस एमस पॉर्स से कौन-कौन से इंस्टिटूट है किन में मेरा इड्मेशन हो सकता है इड्मेशन होगा तो कैसे होगा क्या प्रोसेस है कौन से डॉकॉमेंट लगेंगे फी इस्टूशन फीस प्लेस्मेंट और पूरी complete resolution के लिए आप हमारी हेल् बिल्कुंट बरो हम आपको कůल करें एक किया को आपको आपको कॉंस्यां को हरता है आपको कुछ भी इश्यू है, आपको लगता है कि हमारा नोलेज अच्छा है, we are doing the counselling from the last five years from the industry, जब तक आइसर को कोई जाना ही नहीं करता था, जब हमने पहली बार आइसर के वीडियो बनाना सुरू किया, लोगों को थोड़ा थोड़ा पता लगने लगा कि वह आइसर जैस वापिस कब चुकाना है, बियार स्टुडेंट करेडिट काड अपलीकेबल है कि नहीं है, और कौन सी गोवर्टमेंट स्कीम आपकी help कर सकती है, इसके अंदर, आपका आइसर में एडविशन होई नहीं सकता, देन आपके पास क्या option अभी है, नमबर बहुत कम अभी है, को इस्टूट अलोट ही नहीं हो रहा है, गयस स्टुडेंट है, कहां जाए, कहां नहीं जाए, कौन सा इसर ले, कौन सा इसर नहीं ले, यह आपको 200 और 300 और preference list के अंदर आपके सवाल सूल नहीं होंगे, आपके और parents के भी बहुत सारी सवाल होते है, मेरा बच्चा है, कहां ज अच्छा लगते हैं, यह आप हमारी paid counseling services में भी enroll कर सकते हैं, but we cannot provide 800 और 200 और आप हमको call करिये, और you like that blah blah blah, so please forget this, and जो भी यह सब करते हैं, please stop this nonsense.